नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 11 सितंबर 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है बुधवार का है, क्रोधिनामा संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, शरद ऋतु है, भाद्रपद महीने की शुक्ल पक्ष की अष्टमी है, नक्षत्र ज्येष्ठा है, योग प्रीति है, दिन का जो करण है वह विष्टि है और जो रात का करण है वह बवा है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह दस बजकर पचास मिनट से लेकर बारह बजकर तेईस मिनट तक और अभिजित मुहूर्त दोपहर बारह बजकर उनसठ मिनट से लेकर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट से लेकर एक बजकर पचपन मिनट तक और यमगंड काल सुबह सात बजकर चौवालीस मिनट से लेकर नौ बजकर सत्रह मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा वृश्चिक राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा रवि और रवि के साथ केंद्र योग करने जा रहा है, गुरु के साथ प्रतियोग करने जा रहा है। रात नौ बजकर पचपन मिनट के बाद यह चंद्रमा धनु राशि में भ्रमण करेगा और नेपच्यून के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। पंचम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। रात नौ बजकर बाईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा और व्यय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम की शुरुआत आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। थोड़ा सा जो दिन है वो प्रेशर में, स्ट्रेस में बीत सकता है। हालांकि शाम के बाद का जो समय है उसमें थोड़ा आपका जो माइंडसेट है उसमें सकारात्मक बदलाव देखा जाएगा। दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण और आपके चतुर्थ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके राशि में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। रात नौ बजकर बाईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा और दशम भाव में स्थित और लाभ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। यह तकरार थोड़ी बढ़ भी सकती है। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम हो सकते हैं। खुद पर थोड़ा कंट्रोल करना आवश्यक होगा। शाम के बाद का जो समय है उसमें आपको थोड़ा सा स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के तृतीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। शाम नौ बजकर बाईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा और दशम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज आपका स्ट्रेस टेंशन थोड़ा ज्यादा देखा जाएगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम, निर्णय, कमिटमेंट, प्रोमिसेस, डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई भी काम आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। आपके जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। शाम के बाद का समय है उसमें आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। रात नौ बजकर बाईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा और भाग्य भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आज के दिन आपके जो खर्चे हैं उस पर थोड़ा नियंत्रण रखना आवश्यक होगा। शाम के बाद का जो समय है उसमें आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण और आप ही के राशि में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। दशम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। रात नौ बजकर बाईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा और अष्टम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, थोड़ी बढ़ भी सकती है। घर के जो लोग हैं उनके उनके स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ा ध्यान देना होगा। दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके व्यय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। रात नौ बजकर बाईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। सप्तम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है बिजी डे साबित हो सकता है। घूमा घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है, महत्वपूर्ण काम आप कर सकते हो, थोड़ा सा एक्सर्शन ज्यादा हो सकता है, स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। हालांकि शाम के बाद का समय है उसमें आप पूरी तरह से आराम करना पसंद करोगे, लेकिन आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है।
इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। रात नौ बजकर बाईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा और षष्ठ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपको आपकी जो स्पेंडिंग खर्चे रहेंगे उस पर ध्यान देना होगा। अतिरिक्त स्पेंडिंग होने की संभावना काफी ज्यादा बन रही है। थोड़ा सा स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। शाम के बाद का जो समय है उसमें महत्वपूर्ण काम आप हाथ में ले सकते हो या फिर थोड़ा सोच विचार हो सकता है काम से रिलेटेड, लेकिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय, कमिटमेंट, प्रोमिसेस वाली बातें शाम के बाद का जो समय है उसमें बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप के दशम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। रात नौ बजकर बाईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा और पंचम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर टकराव हो सकती है, ये थोड़ी बढ़ भी सकती है। कार्य क्षेत्र से रिलेटेड छोटे मोटे स्ट्रेस आज आपके सामने आ सकते हैं। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना। हालाँकि शाम के बाद का जो समय है उसमें आपको आपके जो खर्चे रहेंगे उस पर नियंत्रण रखना होगा। अनावश्यक खर्चे होने की संभावना थोड़ी ज्यादा बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ ये चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित रवि के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। रात नौ बजकर बाईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आप ही के राशि में भ्रमण करेगा और चतुर्थ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय छोटे हो या बड़े बिल्कुल भी नहीं लेना। आज के दिन घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है, थोड़ा स्ट्रेस टेंशन दिखाई दे सकता है। उसी प्रकार नई कुछ अपॉर्चुनिटी भी आपके सामने आ सकती है। स्वास्थ्य से रिलेटेड परेशानियां थोड़ा आपके लिए प्रॉब्लम कर सकती है। शाम के बाद का जो समय है उसमें थोड़ा सा स्ट्रेस टेंशन बना रहेगा, खुद पर कंट्रोल करना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। अष्टम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। रात नौ बजकर बाईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा और तृतीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है।
आज के दिन आपके जो खर्चे रहेंगे उस पर कंट्रोल करना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य से रिलेटेड छोटी मोटी परेशानियां सामने आ सकती है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो, हो सकती है। शाम के बाद के समय उसमें आपको बहुत ध्यान देना होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना, थोड़ा सा स्ट्रेस टेंशन हो सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव, आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। सप्तम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। रात नौ बजकर बाईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा और द्वितीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उसमें आप बहुत ज्यादा इन्वॉल्व रहोगे, बहुत ज्यादा बिजी रहोगे। आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर टकराव हो सकती है। कार्य क्षेत्र से रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय छोटे हो या बड़े आज के दिन नहीं लेना। शाम के बाद का समय, समय है उसमें आपको छोटे मोटे लाभ मिल सकते हैं, लेकिन आपके जो खर्चे रहेंगे उस पर थोड़ा सा कंट्रोल करना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तृतीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। रात नौ बजकर बाईस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा और आप ही के राशि में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज का जो दिन है आपको घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। सिर्फ महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना, अगर लेने हैं तो बहुत सोच समझ कर लीजिए। थोड़ा सा घूमना फिरना ज्यादा होने के कारण थके थके हारे हो सकते हो, एक्सर्शन ज्यादा हो सकता है। शाम के बाद का समय है उसमें आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। तो दोस्तों ये था दिनांक 11 सितंबर 2024 का संपूर्ण राशिफल। धन्यवाद।